कोटा में आज क्या कुछ हुआ आप देखिए हमारे साथ। राष्ट्रीय खेल दिवस के उपलक्ष्य में आयोजित खेल सप्ताह के दूसरे दिन मंगलवार को रस्साकसी तथा रूमाल झपट्टा प्रतियोगिता आयोजित हुई। जिला खेल अधिकारी मधु चौहान ने बताया कि रस्साकसी प्रतियोगिता में बालक वर्ग में छह तथा बालिका वर्ग में छह टीमों ने भाग लिया। बालक वर्ग में विजेता ध्यानचंद टीम तथा उपविजेता भगत सिंह टीम रही। इसी प्रकार बालिका वर्ग में विजेता कस्तूरबा गांधी टीम तथा उपविजेता विजेता विजय लक्ष्मी पंडित टीम रही। बालिका वर्ग की रूमाल झपट्टा प्रतियोगिता में लगभग पाँच टीमों ने भाग लिया। रूमाल झपट्टा में विजेता सरोजनी नायडू टीम तथा उपविजेता विजय लक्ष्मी पंडित टीम रही। प्रतियोगिता में लगभग 155 खिलाड़ियों ने भाग लिया। खेल सप्ताह के तीसरे दिन 28 अगस्त को कुश्ती महाराव उम्मेद सिंह स्टेडियम में तथा बैडमिंटन प्रतियोगिता मल्टीपर्पज खेल संकुल में होगी। आम जन में आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए जनाचार्य श्री विजय राज जी महाराज साहब की प्रेरणा से श्री शांत क्रांति जैन श्रावक संघ ने समस्त मानव जाति के लिए एक अभियान शुरू किया था, जिसे लगभग दो साल पूर्ण हो रहे हैं। इस अभियान में शामिल सभी लोगों को संकल्पित करते हैं कि किसी भी कठिन व विपरीत परिस्थितियों में हम हमारे आत्मविश्वास को, मनोबल को मजबूत रखेंगे व समस्याओं से संघर्ष करके आगे और आगे बढ़ने की प्रेरणा देते हैं। राजू जी भूरट राष्ट्रीय अध्यक्ष शांत क्रांति जैन श्रावक संघ, हेमंत कोठारी पूर्व अध्यक्ष भीलवाड़ा ने बताया कि महाराज श्री की प्रेरणा से कोटा में भी लाखों बच्चों को मोटिवेट किया जाएगा। इसके लिए श्री अखिल भारतवर्षीय साधुमार्गी शांत क्रांति जैन श्रावक संघ द्वारा एक मोटिवेशन प्रेरणा सभा और व्याख्यान का आयोजन 10 सितंबर को कोटा में होने जा रहा है, जिसमें हजारों बच्चे और उनके अभिभावकों को जीवन का महत्व, उनमें आत्मविश्वास की वृद्धि, नकारात्मकता को समाप्त करना, सकारात्मक ऊर्जा का संचार करने का पूरा प्रयास किया जाएगा, जिसमें कई बुद्धिजीवियों का मार्गदर्शन मिलेगा। बच्छराज लुनावत राष्ट्रीय संयोजक ने बताया कि आचार्य श्री विजय राज जी के संदेश के साथ में उपलब्ध संकल्प पत्र में जनाचार्य श्री ने पांच बिंदुओं के साथ मार्गदर्शन सुझाया है, वह एकदम सरल एवं सुगम है। यदि कोई व्यक्ति किसी कारण से अवसाद में आ जाए तो ये संकल्प पत्र सही रास्ता दिखा देता है। आपसी संवाद का परिणाम हमेशा सुखद रहता है। अब तक संकल्प समिति ने देशभर में लाखों लोगों को संकल्पित किया है। अनेक शहरों में रैलियां व सभा एवं अनेक तरीके से विभिन्न कार्यक्रम आयोजित कर लोगों को संकल्पित किया जा रहा है। कई संसाधनों के माध्यम से आत्मविश्वास बढ़ाने का पूरा प्रयास किया जा रहा है। एसएफयू संकल्प समिति सरिता जी जैन कोटा प्रभारी ने कहा कि कोटा हमारे प्रदेश ही नहीं बल्कि देश विदेश में भी शिक्षा की काशी के नाम से विख्यात है। यहाँ समाज के सभी वर्गों के लोगों की मेहनत, सहयोग, समर्थन, समर्पण भाव के कारण दूर दराज बैठे माता पिता बच्चों को भविष्य के लिए कोटा भेजते हैं। यहाँ सबसे सुखद बात है कि पुलिस प्रशासन, जिला प्रशासन एवं मीडिया भी अपने दायित्व को समझकर निर्वहन करते हैं।
ऐसा वातावरण मिलने से सभी का आत्मविश्वास बढ़ाने में मदद मिलती है। एसएफयू संकल्प समिति वीरेंद्र दासोत ने बताया कि संघ ने टोल फ्री नंबर के साथ कुछ मोबाइल नंबर भी दिया है ताकि जरूरत पड़ने पर सहायक बन सके। इसके लिए श्री शांत क्रांति जैन श्रावक संघ के अंतर्गत एसएफयू संकल्प समिति बनाकर प्रभारियों को दायित्व दिया है। जब भी जिसने भी सहयोग के लिए संपर्क किया तो उसके नाम पहचान को भी गुप्त रखा जाता है। यह अभियान केवल कोचिंग स्टूडेंट, अभिभावक ही नहीं बल्कि किसान, आमजन, कर्मचारी या समाज में हर तबके के लोगों तक पहुंचने का प्रयास किया जा रहा है, जहां लोगों को प्रेरणा सभा के माध्यम से, संकल्प पत्र के माध्यम से लोगों को जीवन का महत्व बताया जा रहा है। जीवन एक बार मिलता है और वह बेहद ही अनमोल होता है। परिवार में एक व्यक्ति अकारण जाता है तो उसके पीछे कई जिंदगियों को गहरा आघात लगता है। ऐसे में लोगों का आत्मविश्वास बढ़ाए जाने के लिए हर संभव प्रयास संस्था द्वारा किया जा रहा है। बारान जिले की स्पेशल टीम व भंवरगढ़ थाना पुलिस की टीम ने पेट्रोल पंप पर डकैती डालने की योजना बनाने के मामले में 15 साल से वांछित आरोपी रामवीर गुर्जर पुत्र टुंडा राम तिरसठ निवासी चंदीलपुरा थाना डांग बसई जिला धौलपुर को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। आरोपी की गिरफ्तारी पर दस रुपये हजार का इनाम घोषित है। एसपी राजकुमार चौधरी ने बताया कि 18 सितंबर 2009 को भंवरगढ़ थाना पुलिस की टीम ने सुनसान जगह पर हथियारों से लैस होकर पेट्रोल पंप पर डकैती डालने की योजना की तैयारी कर रहे कुछ व्यक्तियों को पकड़ा था, जिनसे देशी कट्टा, तलवार, चाकू एवं मेटाडो गाड़ी जब्त किए गए थे। घटना के बाद से फरार मुलजिम रामवीर गुर्जर की गिरफ्तारी के लिए समय समय पर टीम गठित कर दबिश दी जाकर अथक प्रयास किया जा रहे थे। आरोपी की गिरफ्तारी के लिए एसपी ऑफिस से दस हजार रुपये के इनाम की भी घोषणा की गई। जिले में पुराने प्रकरणों में फरार चल रहे स्थायी वाटी एवं वांछित अपराधियों की धरपकड़ के लिए अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के अंतर्गत आरोपी के गांव में होने की सूचना मिलने पर अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक राजेश चौधरी व सीओ बृजपाल मीना के सुपरविजन एवं एसएचओ सुरेश कुमार के नेतृत्व में गठित की गई टीम द्वारा दबिश देकर आरोपी को उसके गांव से गिरफ्तार किया गया। आरोपी से अग्रिम अनुसंधान किया जा रहा है। योजक चिन्ह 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 योजक चिन्ह।
इस रात की सुबह नहीं होती जब तक हाथ में उसकी गर्माहट नहीं होती। चाय का प्याला अखबार साथ पुराना है, मिट्टी से जोड़ता है। खबरों की खुशबू से सारा घर महकता है, हर रंग में ढला कहानियों से किस्सों तक ले जाता है बेरोक टोक देश के हर हिस्से तक। ये हकीकत का आईना है, ख्वाबों को सच करके दिखाता है। Dainik Navajyoti आपके लिए, आपके साथ।
ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए Dainik Navajyoti. Dainik Navajyoti के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं।